अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हल्की फुल्की सी मेरे तरीके की किचन टिप्स, है ना।
हाँ।
जैसे कि मैं कभी भी रेसिपी में हरा धनिया काट कर डालती थी या पुदीना काट कर डालती थी, तो बहुत लोग मुझे पूछते थे कि आपा आप इसे कैसे धोकर साफ कर कर कैसे स्टॉक करके रखते हैं, हमें बताइए। तो आज मैंने वही जैसे कि हरा धनिया कैसे साफ करना है, धोना है, सुखाना है, कैसे उसे रखना है, पुदीना, टमाटर, हरी मिर्ची, करी पत्ता, नींबू को कैसे स्टॉक कर कर रखना है, है ना। चाय की पत-, शक्कर के डब्बे में हमें मूंगी नहीं लगनी चाहिए तो क्या डालना चाहिए, और चाय पत्ती में खुशबू अच्छी आए चाय में तो उसके लिए क्या करना चाहिए, मिक्सर की वाटी की धार खराब हो जाती है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। ये सब हल्की फुल्की सी जो मेरे स्टाइल की जो टिप थी जो मैं हमेशा अपने घर में करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। अभी अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो आप लोग देखिए, और जिन लोगों को इस बारे में मालूम है तो मैं फिर भी मैं बता रही हूँ, फिर भी आप लोग देखिए <laughs> है ना आसिफ। और चलिए अभी स्टार्ट करते हैं कि मैं कैसे करने वाली हूँ, क्या करने वाली हूँ। चलिए, है ना। तो चलिए सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता देती हूँ और यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर एक बर्तन में मैंने टमाटर रखी हूँ, कम से कम ये एक किलो से भी ज़्यादा टमाटर है ना। और यहाँ पे मैंने लेके आई हूँ हरा धनिया। तो ये हरा धनिया कितने का है, पचास रुपये की दो जोड़ी लेके आई मैंने, है ना।
अच्छा।
क्योंकि थोड़ा अभी ठंडी का मौसम शुरू हो गया है, अभी हरी भाजी थोड़ी अच्छी भी आने लग जाती है। और चलिए इसे हम काट देंगे और इसे अच्छी तरह से खोल लेंगे और इसे अच्छी तरह से पत्ते पत्ते इसके साफ़ कर लेंगे। सिर्फ हमें डंडी, थोड़ी थोड़ी डंडी लेना है और थोड़े थोड़े से पत्ते लेना है। इसमें से जो ख़राब पत्ते रहेंगे वो बिल्कुल भी लेना मत, उसे आप फेंक देना। ये देखिए इस तरह से हमें लेना है। मैं कभी भी हरा धनिया या पुदीना साफ़ करती हूँ तो थोड़ी सी डंडी उसके साथ में लेती ही हूँ और ख़राब पत्ते बिल्कुल भी नहीं लेती हूँ। ख़राब पत्ते अगर हम ले लेंगे तो क्या होगा, वो, वो एक ख़राब पत्ते की वजह से दूसरे हमारे, हाँ, पूरा ख़राब हो जाएगा।
पूरा पूरा बिगड़ जाएगा।
तो चलिए इधर पे मेरा हरा धनिया साफ़ करके हो चुका है। अभी मैं ले लूँगी पुदीना। तो ये मैंने लेके आई थी दस रुपये का पुदीना, एक जोड़ी था पाँच रुपया और एक जोड़ी था पाँच रुपया, यानी दस रुपया। हाँ, एक बात आपको बता देना चाहती हूँ, आप कभी भी सब्जी लेने जाएंगे ना तो आप आठ बजे के बाद ही जाना। आठ बजे के बाद जाते हैं ना तो उसे हम लोग बोलते हैं उठता बाजार में मैं जा रही हूँ।
हाँ, रात रात में।
रात में जाना आठ बजे के बाद, उससे क्या होगा आपको ना सब्जी और भाजी तरकारी सारी सस्ती मिलेगी। क्यों मिलेगी पता है? क्योंकि उन लोगों का बंद करने का टाइम होता है और वो टाइम पे उन लोग है ना सारी चीज़ें सस्ती देते हैं। जो चीज़ आपको सुबह में ज़्यादा महंगी मिलेगी ना वो चीज़ आपको रात को उसके आधे से आधे भाव में मिलेगी।
हाँ।
चलिए अभी पुदीना भी साफ़ करके हो चुका है। यहाँ पर मैंने लेके आई थी पाव किलो हरी मिर्ची। अब पाव किलो हरी मिर्ची कितने की पता है? ये दस रुपये की है है ना। इसमें से जो अच्छी अच्छी मिर्ची रहेगी उसे निकाल लेना और ख़राब मिर्ची को आप साइड में रख देना। ख़राब मिर्ची को आप डायरेक्ट से कोई सब्जी में डालना है तो डाल सकते हैं कटिंग करके। इसमें भी ख़राब और अच्छी भी आती है। चलिए उसकी डेट भी तोड़ दी मैंने, वो हरी मिर्ची भी साइड में रख दी। सबसे पहले हम हा, हरा धनिया हरा धनिया हम धो लेंगे।
हरा धनिया।
तो चलिए इस एक बड़ा सा बर्तन ले लेना, उसके अंदर पानी लेके आप ये हरे धनिए को इसमें डाल देना। ऐसे डाल के रखने से क्या होगा पता, जितनी मट्टी रहेगी ना वो सारी मट्टी नीचे बैठ जाएगी। ये देखिए ऐसे करके आप तीन बार इसे धो लेना। देखिए मैं आराम से इसे तीन बार धो लूँगी और धो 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 के मैं इसे छन्नी में रखती जाऊँगी।
हाँ।
अगर आप लोगों को मेरी बातें कुछ समझ में नहीं आएगी ना तो आप मेरे हाथ से मैं जैसे कर रही हूँ ना वैसे भी आप कर सकते हैं ना। चलिए ऐसे ही करके मैंने तीन बार इसे धो ली। ये देखिए अभी मैं इसे डाल दूँगी ऐसे खुला खुला करके एक छन्नी में। देखिए कितना गंदा,
पानी देखो वाइट से एकदम ब्राउन हो गया।
एकदम गंदा। हमेशा मेरे मुझे क्या होता है ऐसे करके रखने से क्या होता है ना, फटाफट से मेरा काम भी हो जाता है। मुझे दाल में डालना है या भाजी में डालना है या गोश्त में डालना है तो फटक से मैं थैली में से हरा धनिया निकाल लेती हूँ और काट कर कटिंग करके डाल देती हूँ।
हम्म,
धोने पीने का टेंशन नहीं रखती हूँ, है ना।
नहीं तो बनाने के वक्त उसको हाँ तो बनाने के वक्त उसको साफ करो फिर धो फिर डाल दो टाइम चले जाता है।
और इससे वेस्ट भी नहीं होता है मेरा चीज़। चलिए टाइम बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है। तो यहाँ पर देखिए अभी हरा धनिया हमारा अच्छी तरह से धोकर हो चुका है। अभी इसे रख दूंगी दस मिनट के लिए एक साइड में। मैं इसी तरह से कि इसके अंदर का सारा पानी निकल जाए। अभी सारा पानी जैसे ही निकल जाएगा, एक कॉटन का आप दुपट्टा ले लीजिए, आपके घर में तो होगा। अभी उसे पंखे के नीचे बिछा दीजिए और सारा हरा धनिया उसके ऊपर फैलाकर आप डाल दीजिए। ये देखिए इस तरह से ये सब काम है ना बहुत फुर्सत का होता है। मैं ये हफ्ते में एक ही बार ये काम करती हूँ, है ना।
हाँ।
पूरा हफ्ता भर अभी ये मुझे हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्ची आराम से जाएगी और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अभी सेम उसी तरह से हम पुदीने को भी धो लेंगे। ये देखिए तीन पानी से हमें पुदीने को धो लेना है। धोने के बाद में उसे छन्नी में रख देना है। उसका सारा पानी पाँच मिनट तक का निकल जाएगा। फिर वो पुदीने को भी हम एक कॉटन के कपड़े पे फैला देंगे, है ना। अभी मैं क्या करती हूँ, रात को आठ बजे चली जाती हूँ, आठ बजे के बाद ही जाती हूँ और सारी सब्जी और सारी चीज़ें मैं एक हफ्ते की लेकर आके फ्रिज में रख देती हूँ। उसके बाद में फिर आराम से दूसरे दिन क्या करती हूँ, दोपहर में मेरा सारा काम हो जाता है। जिस दिन मेरा शूट नहीं रहता है उस दिन मैं ये सब साफ़ सफाई करके इसे सुखा कर आराम से फ्रिज में रख देती हूँ। इससे क्या होता है, मेरा टाइम भी बचता है और मेरा काम भी हो जाता है ना आसिफ।
हाँ।
तो चलिए अभी सेम उसी तरह से हम पुदीने को भी इस कपड़े पे फैला देंगे। इसी के साथ में मैं टमाटर भी धो लूँगी। इसी तरह से अच्छी तरह से टमाटर कभी भी धो कर रखना, क्योंकि जब हम टमाटर लेने जाते हैं ना तो कितने लोग उस टमाटर को हाथ लगा लगा कर चुन चुन कर लेते, तो इसीलिए हमेशा टमाटर को तो आप अक्सर अच्छे से साफ़ ही धोना। एक ना कैम ये भी मिलता है मेडिकल में, क्या सब्ज़ी धोने वाला लिक्विड ऐसा कुछ भी मिलता है शायद, मगर मैंने अभी तक यूज़ नहीं की।
हाँ।
एक बार तुम्हारे भाई है ना लॉकडाउन के टाइम पे जब ही था ना, ये सब कोरोना का था, वो टाइम पे डैडी लेके आए थे क्या इससे सब्ज़ी धोने का करके।
हाँ। अच्छा।
चलिए टमाटर भी हमने धो दिए, उसे भी एक साइड में रख देंगे। उसी में अभी मैं हरी मिर्ची भी धो लूँगी और हरी मिर्ची को भी तीन से चार पानी से धो लेंगे। दोनों भी तीन से चार पानी से अच्छी तरह से धो लेना टमाटर और हरी मिर्ची को।
ये सब क्या ओपन भी रहता है ना ठेले पे तो उस पे धूल मिट्टी भी उड़ती है।
हाँ, धूल मिट्टी बैठती है और बहुत लोग हाथ लगाते हैं, और टमाटर तो कैसे बहुत लोग हाथ लगाते हैं, ऐसे चुनते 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 रहते हैं ना, चुन चुन के बहुत लोग टमाटर लेते हैं ना, इसीलिए इस टमाटर को आप अच्छे से ही धोना।
हाँ।
चलिए अब ये दोनों चीज़ें भी धो के हो चुकी, इसे भी मैं पंखे के नीचे हवे में रख दूंगी कि अच्छी तरह से सूख जाए। एक टमाटर गिर गया मेरे हाथों से। तो इस तरह की छोटी मोटी सी टिप्स है मेरी जो मैं इस तरह से अपने घर में हमेशा जैसे करती हूँ वही आप लोगों के साथ में शेयर कर दी। अभी जैसे कि पुदीना मुझे कभी भी कैसे मेरे घर में ज़्यादा करके जुम्मा के दिन या अक्सर करके दाल गोश्त बिरयानी ये सब ज़्यादा बनती है, तो इसे मुझे पुदीना और नींबू तो बहुत ही लगते हैं। यहाँ पर मैंने लेके आ गई हूँ करी पत्ता, तो करी पत्ते की डंडी में से हम करी पत्ते निकाल लेंगे, उसे भी एक जाली में डाल देंगे और उसे भी हम अच्छी तरह से धो लेंगे। हम हाँ, और दूसरी बात जो है अदरक को हम धोएंगे नहीं, अदरक को ये देखिए अदरक एकदम साफ़ है, बिल्कुल भी इसमें मट्टी नहीं है। अगर मट्टी रहेगी तो आप थोड़ी देर उसे पानी में रख देना और पानी में रख के फिर उसे अच्छी तरह से धो के थोड़ा सुखा लेना, फिर थैली में बांध के उसे फ्रिज में रख देना। चलिए अभी हम हम क्या करेंगे, करी पत्ते को भी अच्छी तरह से धो लेंगे और इसे भी एक कपड़े पे रखकर सुखा देंगे। करी पत्ता भी उसी कपड़े पे मैंने एक ही बड़ा सा दुपट्टा भी बिछा दिया, उसी के ऊपर मैं सारा काम अपना कर रही हूँ।
वही कपड़े पे। हाँ।
अंदर के रूम में मैंने ये काम कर रही हूँ, है ना, क्योंकि अब बाहर कैसे मालूम है ना तुम्हारा गोलू मोलू कितना मस्ती करता है, आएगा दस बार इधर उधर।
हाँ।
ये देखिए ये सारी चीज़ें इस तरह की होती है। कांदा मैंने साफ करके थैली में बांध के रखी हूँ, बटाटा भी एक जगह है। ये मेरा थोड़ा सा जब थोड़ा थोड़ा सा बच जाता है ना, जब मुझे पता है कि अभी ख़त्म होने वाला है, तो तभी मैं लाके इसे रख देती हूँ। ये देखिए ये गिल्ला खोबरा और सूखा खोबरा, उसे भी मैं थैली में बांध कर फ्रिज में रख देती हूँ।
हाँ।
यहाँ पर मेरा अदरक एकदम साफ था, इसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी। थोड़ी सी देखिए पीछे से बच गई थी, वो मैंने जैसी मेरे पास अभी पता है कि अभी ये दो दिन मेरा सामान, दो दिन में मेरा सामान ख़त्म होने वाला है, तो मैं दूसरा ला के अपना रेडी कर, हाँ ख़त्म होने वाली।
हाँ, ऐसा लेडीज लोग को तो मालूम पड़ ही जाता है कि अभी ये चीज खत्म होने वाली है।
तो यहाँ पर देखिए हमारा हरा धनिया एकदम अच्छे से सूख गया है, बिल्कुल पूरा धनिया सूखने के लिए मुझे पंखे के नीचे आधा घंटा लगा। आधे घंटे में अच्छी तरह से मेरा धनिया सूख गया। उसे एक थैली में बांध देंगे। ये देखिए अभी पुदीना भी हम बांध लेंगे, इसी तरह से हरी मिर्ची भी एक थैली में बांध लेंगे। हाँ, अगर आप थैली में नहीं रखना चाहते हैं तो आप कोई भी डब्बे में, प्लास्टिक के डब्बे में या कांच के डब्बे में आप इसे रख सकते हैं। मगर मैंने इसे पहले डब्बों में रख कर देखी थी, डब्बों में ज़्यादा दिन एक हफ्ते तक का ये चीज़ें अच्छी नहीं रहती है, मगर जितनी अच्छी ये थैलियों में रहती है।
बराबर।
तो ये थैली में ही मैं हमेशा रखती हूँ। आज कई सालों से जब से मैं कोई वीडियो नहीं बनाती थी, कुछ नहीं बनाती थी, तो भी मेरा यही तरीका था, है ना, सिर्फ थैली में रखने का।
हाँ थैली में रखने का।
तो सारी चीज़ें मैं अभी थैली में सूख चुकी है, अब थैली में बांध कर इसे रख दूँगी फ्रिज में आराम से। तो यहाँ पे देखिए एक एक चीज़ें मैं आराम से थैली में रख देती हूँ। गाइस अगर आप लोगों को और भी कोई टिप्स चाहिए रहेगी कि आप, आप मेरे तरीके की कोई टिप्स चाहिए रहेगी तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, तो मैं वो तरीके से बनाऊंगी। चलिए अभी टमाटर को मैं खुला ही रखती हूँ, क्योंकि टमाटर को मैं थैली में बांध कर नहीं रखती हूँ। चलिए यहाँ पर ये हो चुका है। अभी मैं आपको बताती हूँ नींबू के बारे में। तो नींबू जैसे कि सीज़न चालू है, ठंडी में नींबू बहुत अच्छे और फ्रेश आते हैं। तो क्या होता है कभी भी हम फ्रिज में ला के रख देते हैं ना, तो नींबू इस तरह के सड़ जाते हैं या नरम हो जाते हैं या एकदम पत्थर जैसे कड़क हो जाते हैं। तो हमें क्या करना है, तो अच्छे ताज़े ताज़े नींबू लेके आइए, उसे काट लीजिए, है ना।
हाँ।
काटने के बाद में एक कटोरा ले लीजिए, उसके ऊपर रखिए छन्नी, सारे नींबू का रस निचोड़ निचोड़ के अच्छी तरह से एक कटोरे में निकाल लीजिए। देखिए बीज भी नहीं आएगी, बीज को आप फेंक दीजिए, कोई काम की नहीं है। अभी एक बर्फ़ का ट्रे ले लीजिए, उसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके ये सारी नींबू का रस डाल दीजिए, है ना।
रस डाल दीजिए नींबू का।
इससे क्या होगा, आप इस तरह से ना आप महीना भर या दो महीना या तीन महीना या चार महीना भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ये कभी भी ख़राब नहीं होगा, है ना। तो चलिए सारा नींबू का जो रस था इस तरह के बर्फ़ के ट्रे में मैंने डाल दी। अभी इसे हम रख देंगे फ्रिज में। क्या होता है कभी-कभी जैसे कि ना ये नींबू जल्दी ख़राब हो जाते हैं, तो आप इस तरह से रख दीजिए, इसे आप दो से तीन महीने तक का यूज़ कर सकते हैं आराम से। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं आपको निकाल के बताती हूँ, ये एकदम मस्त बर्फ़ के क्यूब जैसे हो गए, है ना।
हाँ।
ये देखिए एक आपको मैं एक निकाल कर बताती हूँ, हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसे कर लीजिए। ये देखिए ये एक क्यूब निकल गया। अभी आप इसे कोई भी सालन में या कोई भी स्टार्टर बना रहे उसमें या चटनी में या आपको नींबू जूस बनाकर पीना है तो आप उसमें इसे यूज़ कर सकते। तो चलिए ये भी एक टिप्स हो गई। इसी के साथ में मैं आपको बताऊंगी शक्कर के डब्बों में क्या होता है, अक्सर मूंगी लग जाती है और शक्कर जैसे कि अपनी ख़राब हो जाती है। देखिए मेरी शक्कर ख़राब नहीं होती कभी भी, क्यों पता है, क्योंकि जब भी मैं शक्कर का डब्बा भर देती हूँ, जैसे ही डब्बा खाली हो जाता है ना तो मैं उसे अच्छी तरह से धो देती हूँ और धोने के बाद मैं उसे मैं रख देती हूँ धूप में। उसके बाद मैं धूप में रखने के बाद में मैं इसे ऑफिस से ये कर देती हूँ, शक्कर भर के रख देती हूँ। उसमें डालती हूँ चार से पाँच दालचीनी के टुकड़े और दस से बारह लौंग।
हाँ।
लौंग और दालचीनी डालने से क्या होगा ना, इसके अंदर बिल्कुल भी मूंगी नहीं लगेगी। और शक्कर का डब्बा आप धूप में रखने से क्या होगा, आपकी शक्कर गीली गीली सी नहीं होगी।
नहीं सूखी रहेगी।
तो ये एक शक्कर की टिप्स हो गई। यहाँ पर चाय पत्ती का डब्बा है। ये चाय पत्ती के डब्बे में क्या होता है, मुझे चाय पत्ती की जो स्मेल है ना वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो मैं इसके लिए क्या करती हूँ, इलायची के छिलटे हैं ना, जब भी मैं इलायची साफ़ करके ले लेती हूँ ना, उसके छिलटे जो है ना मैं इलायची चाय पत्ती के डब्बे में डाल देती हूँ।
ठीक है डब्बे में डाल
इससे क्या होता है, खुशबू काफ़ी अच्छी आती है और मुझे इलायची की खुशबू बहुत पसंद है। अभी क्या होता है, घर में हमारे मिक्सर होता है तो कभी कभी मिक्सर की जो वाटी की जो जार होती है ना, वाटी की जार की जो अंदर की वाटी की जो धार होती है ना, ब्लेड, वो ख़राब हो गया रहता है, यानी उसकी धार ख़त्म हो गई रहती है।
ब्लेड ब्लेड।
तो उसके लिए हमें क्या करना है, इस वाटी के अंदर हमें डालना है तीन चम्मच नमक। नमक डाल के आप क्या करेंगे, इसे रख देंगे मिक्सर के ऊपर लगा देंगे। पहले एक तरफ घुमाएंगे फिर दूसरी तरफ घुमाएंगे, ऐसे करके हमें दो से तीन मिनट तक का इसे घुमा लेना है। ऐसे थोड़ा बंद चालू बंद चालू, ऐसे आपको करना। इससे क्या होगा, इससे आपकी जो वाटी में अच्छी तरह से धार हो जाएगी।
ऐसा कंटिन्यू यूज करते करते मिक्सर की ब्लेड वो धार चले जाती है ना।
मैं हाँ खराब हो जाते ना, तो हम क्या बार बार कभी कभी क्या करते, ब्लेड बदली करते, तो ब्लेड बदली करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से थोड़ा नमक डाल के इसे घुमा लीजिए, इसमें अच्छी तरह से धार होएगी। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी टिप्स? मैंने कितनी टिप्स दी आतिफ? आठ?
आठ।
आठ टिप्स दी हूँ मैंने। कैसी लगी आप लोगों को मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। गाइस आप लोगों को किचन से क्या बोलते हैं किचन से?
किचन से रिलेटेड।
हाँ, और कुछ भी जानकारी चाहिए तो मुझे आप लोग कमेंट कीजिए, कमेंट में मुझे बताइए। मैं इंशाअल्लाह जैसे मैं अपने स्टाइल में जो कुछ भी करती हूँ, मेरा जो अपने घर का तरीका है वही मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ, है ना। तो चलिए इस तरह की अच्छे अच्छे टिप्स की वीडियो देखने के लिए, अच्छे अच्छे रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मुझे मेरे YouTube channel पे फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। बेल आइकन को दबाना भूलना मत कि जैसे ही मेरी रेसिपी या मेरी टिप्स आई तो सबसे पहले आप ही देखिए, है ना।
हाँ।
तो चलिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखना। फिर मिलती हूँ अच्छी रेसिपी के साथ और अच्छे टिप्स के साथ।